नमस्कार दोस्तों अगर आप भी पासपोर्ट बनवाने जा रहे हो तो आपके मन में भी एक छोटा सा कन्फ्यूजन या पर डाउट हो सकता है वीडियो एकदम सौट हैं बनाऊंगा इसलिए एक वार एंड तक जरूर देखते रहे न आपको पूरा किलेर हो जाएगा तो दे मेरे फादर का नाम राम मिलन ही है और अब बात करते हैं कि मेरे जो फादर का अधार कार्ड है पर फादर के सैटिफिकेट में उनका भी उसमें नाम राम मिलन ही है लेकिन मुझे कन्फ्यूजन यह आ रही है कि यहां पर जो मेरे डोकुमेंट्स में फादर स्नेम में राम मि मिलन दोनों अलग-अलग है जब कि मेरे फादर के जितने भी डॉकुमेंट्स में उनका जो राम मिलन नाम है वो सटा दिया है बीच में कोई भी स्पेस नहीं आया है तो क्या अगर मैं अपने डॉकुमेंट्स के तो पासपोर्ट के लिए अपलाई करूं तो मुझे कोई दिक दिक्कत आएगी या फिर पुलिस बैरिपिकेशन मुझे कोई दिक्कत आएगी इस प्रकार के कोई्टिन आप लोगों के आते रहते है जब मैच कर रहा तो यहां पर किसी को कोई भी दिक्91 आएगी भले आपका जो राम मिलन पॉला श्केवाइख भी इसका होगे और आपके और पहन करण में कुछ और होता और आपके अधार कार्ड अपर पयन कार्ड कोच और होता तो इस व falsch Ouch हो जाता है तो आपको passport बनवाने में दिक्कत आ सकती है लेकिन आपकी तो यहां पर पूरी details match कर रही है तो आपको यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और इसी परकार से ऐसा मेरा भी है और दोस्तों जब मैंने अपना passport बनवाने जा रहा था तो बनवाने से पहले मुझ कि जिप्रकार का कोई question है माने में कोई doubt है तो आप मुझे comment करके जरूर पूछ सकते हो या फिर आप मुझे instagram में भी message कर सकते हो link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा चली मिलते ने एक्स वीडियों तब तक के लिए बहुत बहुत धन्नवाद